अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही एनर्जी भरा और बहुत ही ताज़गी भरा जूस। तरबूज का जूस है ये, शरबत है तरबूज का, बहुत ही टेस्टी। तो हम आपको बताते हैं ये कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम ले लेते हैं आधा लीटर दूध, जो हमने पहले से गर्म करके इसको ठंडा कर लिया था बिल्कुल फ्रिज में। वो आधा लीटर दूध हम ले लेंगे एक बर्तन में। एकदम चिल्ड किया हुआ मिल्क है ये। ये हमारे पास कटा हुआ तरबूज है, एक पूरा तरबूज मैंने लिया है यहाँ पर कटा हुआ, और इसको इस तरह के पीसेस में मैंने कट कर लिया। और इसके बीज आप जितना हो सके उतना निकाल लीजिएगा। अब ये जो तरबूज के पीसेस है इसको मैं ग्राइंडर में डाल देती हूँ। तरबूज डालने के बाद इसमें मैं एक कप शक्कर ऐड कर दूँगी। शक्कर ऐड करने के बाद इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी बिल्कुल एकदम बहुत ही पतला इसको एकदम ग्राइंड करना है, बहुत ही बारीक। ग्राइंड करने के बाद ये मैं दूध में मिक्स कर लूँगी और इसके बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम दूध में तरबूज के जूस को। और इसमें हम ऐड कर देते हैं एक कप रूह अफ़ज़ा। रूह अफ़ज़ा ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। ये बहुत ही टेस्टी और इजीली बन जाने वाली ड्रिंक है। रमज़ान में इफ्तार में बहुत ही रिफ़्रेशिंग ड्रिंक है ये। ताज़गी और बहुत ही हेल्थ से भरपूर ड्रिंक ज़रूर ट्राई कीजिए आप। बहुत ही इजीली बनने वाली रेसिपी है, साथ में बहुत ही टेस्टी है। ये देखिए हमने कुछ तरबूज बारीक कट कर लिए थे, वो हम अब ऊपर से डाल देते हैं। एकदम बारीक कट करके मैंने रख लिया था, सीड्स निकाल कर इसके वो ऊपर से डाल देती हूँ। तो ये ऐसा ऐड करने से जब हम इसका जो ड्रिंक है वो पियेंगे तो बहुत ही मज़ेदार होगा। तो चलिए हमारा ये तरबूज का शरबत एनर्जी से भरपूर बिल्कुल तैयार है। आप बिल्कुल इसको चिल्ड ही सर्व कीजिएगा तो बहुत टेस्टी लगता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए आप ये ड्रिंक, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी। हमें अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइए आपको कैसा लगा। Thanks for watching.